ठीक है दीपक तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं जी एल बीपी ठीक है तो जी एल बीपी के बारे में हम लोग अभी बात करेंगे और अच्छी तरह से एक एक चीज इसके सारे जो कॉंसेप्ट है वो सारे के सारे हम लोग किलियर करेंगे पूरा का पूरा ठीक है तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं बात कर लेते हैं इस पर यह क्या है तो GLBP is the gateway load balancing protocol gateway load balancing protocol ठीक है तो एक word हमने बहुत पहले use किया था जब हम EIGRP पढ़ रहे थे load balancing क्या पढ़ रहे थे load balancing तो जब हम load balancing की बात करते हैं तो होता क्या है पहले हम load balancing की बात कर लेते हैं तो फोर एक जामपल इसमें कौन सा बिंक बिजीवल रहेगा ठीक है तो load balancing का मतलब यह है कि एक से एक computer है यह ठीक है तो इस computer ने फ़र example मालो मेरे पास यह मालो packet number one है यह मालो packet number two है ठीक है और यह मालो packet number three है ऐसे और भी हो सकते ज़रूरी नहीं कि तीन ही हो तो फिलाद हम example के लिए लीते हैं तो जब यह computer packet send करना शुरू करेगा जब यह packet send करना शुरू करेगा तो इसके पास load balancing के लिए हम लोग बात कर रहे हैं तो यह मेरे तीर राउटर हैं जो मेरे ISP से कनेक्टेड हैं इंटरनेट से कनेक्टेड हैं इस इस माई ISP राउटर लाइक ठीक है यह ISP से कनेक्टेड है और हम लोग जो कर रहे हैं वह GLVP gateway load balancing protocol ठीक है हमने क्या किया कि वही gateway वाला कमांड चलाया और मैंने यहां पर gateway को आई-पीएटर्स दे दिया यह सभी अब होगा क्या अभी हम पूरी बात करेंगे पहले हम समझते हैं लोड बैलेंसिंग यहां लोड बैलेंसिंग कैसे होगी तो क्या करेगा एक packet उठाएगा यह इस रास्ते वेज देगा दूसरा packet उठाएगा वो इस रास्ते वेज देगा और तीसरा packet उठाएगा इस रास्ते वेज देगा यानि कि ऐसा नहीं है कि सारे packet किसी एक रास्ते से जा रही होंगे जैसा कि हमारे HSRP और BRRP में हो रहा था HSRP में और ठीक है Load Balancing तो ये होती है कि Load Balancing clear हुई कि मालनो मैरे पास तीन packet है तीनों को अलग-अलग रास्ते से वो बेज रहा है यानि कि यहाँ पर क्या हो रहा है Load Balance हो रहा है किसी एक particular किसी एक path के ऊपर यह सारा लोड नहीं है तो हम लोग थोड़ा सा और चलते हैं तो गेटवे लोड वैलेंसिंग प्रोटोकॉल तो गेटवे लोड वैलेंसिंग प्रोटोकॉल की बात करते हैं तो this protocol is also Cisco proprietary यह कैसा है मेरा Cisco proprietary protocol है can perform both function ठीक है अब बात आती है कि यह मेरे काईगी umbrella वही FHRP के अंदर का protocol है ठीक है यह भी मुझे क्या करता है ठीक है gateway की redundancy provide कराता है वट redundancy के साथ मुझे यह load balancing भी देता है छोड़ वैलन्सिंग भी देता है ठीक है अब बात आती है GLBP टर्म्स के बारे में कि GLBP में अब टर्म्स क्या होते है मैंने बड़े आसानी से इदर कह दिया कि वह है gateway लोड वैलन्सिंग प्रोटोकल एक पकेट इदर से यूं बेज देगा दूसरा पकेट इदर से यूं बे गेटवे बनाया हुआ है तो अब बात आती है कि गेटवे लोड बैलेंसिंग प्रोटोकॉल के से करता क्या है करता जैसे एक राउटर मेरा एक्टिव वन में दूसरा राउटर मेरा स्टेंड वाई बन जाता था तो क्या होता था पहले कि सारा का सारा जो ट्रैफिक होता था वो मेरे एक्टिव से या मास्टर वाले राउटर से जाता था यू सारा का सारा ट्रैफिक यू करके मूब होता था और जो दूसरा मेरा स्टेंड वाई या फिर बैकप राउटर होता था वो कुछ नहीं करता था वो केवल वेट करता था मगर इस इस दा बैनी फिर्ट्स या फिर कहें अडवांटेज या फिर एक्स्ट्रा फीचर आफ जी यल जी लीबीपी न जी अली फुर फेख्यान इश दीश टाव चीज नाइग सिक्टे तरह कि चीज नहीं होती पाएंगे इधर से इधर और इधर से इधर इधर से इधर तब ही तो लेकर जाप पाएगे तो GLBP मेरे जो तीनों router होते हैं वो active होते हैं क्या होते हैं यानि कि तीनों router के दौरा data की forwarding की जा सकती है ठीक है यह condition clear है अब बात आती है यहांपे कि GLBP Terms, GLBP Terms, जब GLBP Terms की बात आती है, तो सीधी सी चीज है, वेन यू मेक दा वर्चुल क्या करते हैं, आप लोग वर्चुल या फिजीकल कोई भी चीज यूज करते हैं, कोई IP अडरस यूज करते हैं, तो उसके साथ एक चीज और यूज होती है, मैक, अगर आपने मैक अगर आपने बर्चुल आईपी बनाया है, तो आपके पास बर्चुल मैक भी होगा, बर्चुल आईपी अडरस के साथ कौन काम करता है, बर्चुल मैक, पजीकल आईपी के साथ हमारा मैक अडरस काम करता है, यह हम लोग देखे वी थे पहले, ठीक है, तो मैक की बात हो वर्चुल आईपी अड्रस असाइन कर आते हैं तो यहां पर दो यह टर्म लिखा है एन आईपी अड्रस असाइन ए वर्चुल आईपी अड्रस फ्रॉम दा लोकल सबनेट कंफिगर दा डिफॉल्ट गेटवे वही चीज जो हम लोगों ने वर्चुल आईपी अड्रस लिया था जो के मेरा ये वाला ये वाला हमें गेटवे के लिए रिजर्व रखना चाहता हूं कि मैं जब भी गेटवे बनाऊंगा मैंने पहले त्या कर लिया वही में जब और नेटवर्क बनाते तो मैं पहले इक अन्डिसन कर लेते हैं कि मैंने जब डिजाइन करना है तो एक यह इस तरह से IP address आई रिजर्व फोरता gateway मैंने रिजर्व कर लिया कि अब जब भी gateway बने तो मैं इस वाले gateway को यह IP address दूँगा 10.0.0.100 ठीक है तो यह होगा मेरा virtual IP address और virtual IP address के साथ क्या होता है वी मैक वर्चूल मैक वी होता है वाई हम लोगों ने देखा वी था कल पर सो ठीक है तो यह चीज़ होगा वर्चूल मैक या वर्चूल IP address अब अगली चीज़ आती है active virtual gateway और actual virtual forwarder अब यहां पर हम लोग picture में आते हैं कि आते हैं इस picture पर आते हैं और फिर और चीज़ों को clear करते हैं ठीक है actual virtual forwarder कौन होता है और actual virtual gateway कौन होता है ठीक है तो actual virtual gateway की बात करते है एक्चूल virtual gateway की बात करते हैं AVF और AVG कहते हैं इनको इनको हम लोग क्या कहते हैं AVF और AVG ठीक है तो इसके बारे में हम लोग समझते हैं AVF और AVG के बारे में कि यह term क्या है GLBP के अंदर कि actual virtual gateway क्या काम करेगा और virtual forwarder क्या काम करेगा ठीक है तो actual virtual gateway की बात करते ही तो it is one of the router creating GLBP single group which is the responsible for assign the virtual MAC address for each member in group ठीक है अब यहाँ पर क्या होता है अब इसको मैं और अच्छी तरह समझाता हूँ अब यहाँ पर एक टर्म आई मेरे सामने एवी जी एक्चुल वर्चुल गेटवे और एवी एफ एक्चुल वर्चुल फॉर्वरडर ठीक है तो हम लोग बात करते हैं कि जब मैं GLBP की कमांड चलाता हूं क्या करता हूं GLBP के कमांड चलाता हूं तो जो राउटर जिस राउटर के पास हाइर प्रायर्टी क्या होती है ठीक है प्रायर्टी क्या हूंront आलाई प्रायर्टी कमांड अपर्ण आ शर्वर्वर्ट्ड कि अवर्वर्वर्वर्वर्टी कर्ण। and other O-T-H-E-R other router is A-V-F A-V-F ठीक है भई तो यह टर्म अब हम लोग देखते हैं कि जिस राउटर की प्रायर्टी हाइर होगी वो मेरा क्या बनेगा एक्चुवल वर्चुवल गेटवे तो बहु बनेगा यानि कि फॉर एक जामपल इस राउटर की मेरी प्रायर्टी हेवी थी ठीक है मैंने जब GLVP configure किया तो by default हम लोगों को पता है priority is default priority set is 100 मेरी priority set कितनी होती है 100 होती है बाई ठीक है तो मैंने क्या किया इस router पर मैंने priority यानिके इस router पर मैंने priority set कर दी 150 कितनी 150 set कर दी तो अब यह router मेरा क्या बन जाएगा AVG actual virtual gateway AVG बन जाएगा यह अब यह AVG बन तो जाएगा यह तो clear है मगर यह करेगा क्या यह करेगा क्या AVG और बचे हुए मेरे सभी router बन जाएगे मेरे क्या AVF क्या बन जाएगे AVF और यह भी मेरा बन जाएगा AVF actual virtual forwarder अब इसमें होगा क्या AVF और AVG करेंगे क्या सुनना ठीक है यही concept है GLVP का एंड नथिंग इस एक्स्ट्रा तो AVG active virtual gateway higher priority AVG बन गया active virtual gateway बन गया यह अब जैसे कोई भी request आती है सुनना अब इस वाले computer से कोई भी request आती है कोई packet भेजना चाहता है यह for example यहाँ पर एक server लगा हुआ है कैसे यह यहाँ कोई server लगा हुआ है इसको कोई packet भेजना चाहता है यह कैसर्वर को कोई packet भेजना चाहता है ठीक है आप ये पैकेट वेजना चाहता है ये बंदा भी वेजना चाहता है ठीक है और ये बंदा भी कोई पैकेट भेजना चाहता है इसी सर्वर को या ने कि फ़र हैं पर मालो इटेज माई fv.com यह सभी लोग फेस्बुक चलाना चाहते हैं fv.com या फिर कोई यह ऐसा सर्वारा जिसमें मूवी बगएरा पड़ी रेती हैं ठीक है तो यह मूवी डाउनलोड गरना चाहते हैं कुछ ऐसा समय लो ठीक है अब जैसे यह तीनों बंदे एक साथ अपना रिक्वेस्ट फायर करेंगे क्या करेंगे जैसे रिक्वेस्ट फायर करेंगे या जैसे रिक्वेस्ट सेंड करेंगे क्या request send करेंगे तो यह तीनो request सबसे पहले किसके पास जाएंगी ABG के पास जाएंगी इसके पास ABG के पास जाएंगी यह तीनो request और ABG अब यह देखेगा क्या कौन-कौन free है ABG यह देखता है का कौन सा router free है अब for example इसको यह free वाला देखा तो इस packet को यह इधर से वेज़ देगा ठीक है फिर इसको यह request जा रही थी तो इसने ABG ने देखा इस request को उठाया फिर इधर से वेज़ दिया हो सकता है फिर इस request को इधर से अपने ऊपर से ABG भहिया दो role play कर सकता है ABG का और ABF का यानि कि यह forward भी कर सकता है क्या है यह forward भी कर सकता है और gateway भी बन सकता है दीपक भाई हेलो तो यह चीज हो सकती है इधर ABG और ABF का concept यह है actual virtual gateway यानि और यह सारी जो query resolve होती है विद्दा based on ARP यह काई के बेस्ट पहा है ARP याद है हम लोगों को ARP हम लोग पढ़े थे address resolution protocol TCP IP model याद है तो yes नहीं है तो बताओ फिर बें बताता हूं नहीं याद चलो good समझाता हूं इसको अब यहीं रोकता हूं थोड़ा सा अधियार पी अधियार थी अधियार पी अधियार पी के बारे में हम लोग बात करते हैं अधियार पी इसको हम लोग कहते है address resolution protocol क्या कहते हैं address resolution protocol इसका full form तो पता चला वाई हमको इसको हम लोग कहते हैं a double d r e address address resolution protocol address resolution protocol is hard task perform यह कौन सा task perform करती है भाई दीपक कौन सा task perform करती है यह मेरे पास IP address है ठीक है ip से यह mac को ढूड़ती है network में it find ठीक है mac address is based on ip address ठीक है जैसे कभी कभी क्या होता है मेरे पास डीपक का ip address होता है किसी भी बंदे का मेरे पास ip address है बट काई की source ip source mac जब मैं किसी को भेजता हूं तो source mac और यहाँ destination ip address और destination mac ठीक है इतनी चीज का जरूरत होता है मुझे किसी को भीजता हूं तो जो packet के अंदर जो आड़ होके आता है तो चलते हैं हम लोग क्या करते हैं तो अब यहाँ पर मेरे पास condition कुछ ऐसा है अधियर मेरे पास source ip है source mac है वट आई डिंट है ठीक है ठीक है ठीक है मेरे पास जो है वहिया क्या नहीं है डेस्टीनेशन mac नहीं है क्या है डेस्टीनेशन का mac address नहीं है तो इस काम को कौन करता है इस काम को करता है भहिया मेरा ARP protocol network में कौन करता है आर्प address resolution protocol ठीक है आर्प बैसे बहुत बड़ा topic है अगर आर्प के type की बात करते हैं तो एक होता GR ठीक है और एक होता जी आर्प एक होता proxy और रिवर्सीर सर्थ एन फैब्स डाम मतलब क्या है यहां यहां प्रोटो։कालink स्वल्ऴाइड कर लेते हैं ठीक है तो यहां पर मैं बात कर रहा हूं कि मेरे पास एक नेटवर्क आई है जहां पर मैंने यह कुछ कम्प्यूटर्स लगाई हुए हैं इसका मैक अडरस यह है और यह भी कुछ कम्प्यूटर्स हैं यह कम्प्यूटर्स हैं एंड दिस इज राउटर आफ माई नेटवर्क यह मालो मेरा राउटर है नेटवर्क का और यह सभी आपस में कनेक्टेड है सभी आपस में कनेक्टेड है तो हम लोगों को OSI मोडल याद है जब हम लोग बात करते हैं और यह कम्प्यूटर जो है इसका जो मेरा मैक अडरस है वो है और यह मालो इस कम्प्यूटर की मैक अडरस भी है ठीक है IP address का हम अभी कुछ रखते नहीं, इस पर केवल अभी ARP सही काम करवा रहे हैं, नहीं तो हम ARP का भी यहाँ ले सकते थे कुछ भी, चालो अब यहाँ पर क्या होगा, कि इस वाले computer को, this computer is want to send something to this computer, इस computer को कुछ बेजना चाहता है ठीक है भाई, इसको यह कुछ बेजना चाहता है, तो जब data send होता है, तो अगर हम बात करते हैं, according to OSI model तो application layer, presentation layer, session layer, ठीक है, transport layer, और यह network layer, ठीक है, और हमारा data आ जाता है, जब mac address की बात आती है, तो किस पर, data link layer पर आ जाता है तो data link layer पर आप यह packet किस तरह का बनता है, तो data link layer पर यह packet कुछ इस तरह का बन जाता है ठीक है भाई, data link layer पर इस packet की कुछ इस्तिति यूं करके हो जाएगी इसकी एक field हो जाएगी कुछ इस तरह ऐसे, जिसमें यह कहेगा, कि बहिया destination mac address तो है, sorry, destination मेरे पास, नहीं, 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 B है यह, और यहाँ पर मुझसे पूछेगा भाईया, destination, अपना IP address बताओ मुझे, question mark, पूछ रही है उससे, और ठीक है, और यहाँ पर फिर अगला क्या हो जाएगा, अगला यह तो मैं, मैं question पूछ रहा हूँ उससे, किस से, इस network में डालने के लिए packet, पैकेट बना रहा हूँ, जाकर यह पूछना है, destination, mac address अपने पास है, और ठीक है, IP address पूछ के आओ, फिर यह अगला क्या करेगा, अगला करेगा कि इसके पास अपना बताएगा यह, कि मेरा mac address, ठीक है, ठीक है, source mac address बताएगा यह, source mac address अपने case में है, A, और इसको, ठीक है, destination का mac address नहीं पताएगा, बाद वाकि सभी bits को उठाएगा यह, broadcast में डाल देगा, ठीक है, और इस packet को उठाएगा, यह जो packet है, इसको physical layer पर आते ही, यह जो मेरा packet है, पूरे network में broadcast हो जाएगा, क्या होगा, पूरे network में broadcast हो जाएगा, अब यह broadcast सब के पास जाएगी, इसके पास भी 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 जाएगी, इसके पास नहीं करेंगे reply कौन करेंगा क्योंको उसने पहले ही बताया हुआ है यहां पर भाइया वही बंदा अपना ip address बताए जिसका mac address भी है जिसका mac address भी है ठीक है जैसे यह reply देगा यह इसको और अब यह जो देखो जब reply send होती है तो यह broadcast होती है जब source इसको broadcast करता है बट जो destination होती है वो इसको क्या करेगी unicast क्या करेगी unicast करेगी unicast का मतलब यह जो है फिर जब इधर से यह reply जाएगी तो केवल डायरेक्ट और डायरेक्ट इसको जाएगी इसके पास नहीं जाएगी के लियर ठीक है चालो तो यह चीज होती है इसके अंधर तो यह होता है आर्प प्रोटोकॉल तो यहां पर यह जो मैं इतनी बाते कर रहा हूं यह आर्प इसलिए बात कर रहा था क्योंकि यहां पर क्या होगा मेरे जितने भी हैं नेटवर्क में, सब की entry रहेगी, और ये क्या करेगा, सब को उठाएगा, अपनी entry में डालेगा, और वहां पर ये चेक करता रहेगा, कौन फुरी है, क्या है? कौन फुरी है? और जैसे जिसको जो फिरी दिखता है, उसके थुरू ये डेटा भेजता रहेगा, क्योंकि ये जो है मेरा GLBP क्या करता है, GLBP is providing the gateway load balancing, gateway की क्या करता है, load balancing provide कर आता है, तो AVF हम लोगों ने समझा, actual virtual gateway, ये क्या करता है, forwarding करता है के वल मेरी ARP request की, यहाँ पर है, ये जो request ARP के थुरू इसके पास आएगी, तो ये जो actual virtual AVG होता, वो ये देखता है, क्यों सा router free है, ठीक है, फिर उसको वो ARP request देदेगा, वो लेके चला जाएगा इधर, फिर ऐसे ही करके, वतलब ये send करता रहेगा, ठीक है, इसमें सारे router active रहेंगे, load balancing हो ही रही है, इसको दिखा ये खाली है, इसको दिखाई ये खाली है, तो इससे वेज दिया, जब नहीं खाली है, तो ये अपने आप से भी भेज देगा, ठीक है, तो ये चीज हो गई, और preempt की बात आती है, तो preemption जो होता है, जो मेरे AVF होते हैं, AVF पर सभी पर by default preemption enable होता है, AVG पर preemption disabled होता है, ठी हम लोगों ने समझी लिया अब बात आती है GLVP virtual mac address assignment तो यहां पर क्या होता है जब कोई भी request आती है send traffic it require a mac address for the virtual gateway वो जो आर्प request आती है virtual gateway के पास आती है virtual gateway by sending ARP request it is responsible response to ARP request और यह जो सारे responses देता है AVG काई के बेसिस पर देता है हमारे mac address के बेसिपर या mac address के query resolve होती है ARP के बेसिपर ठीक है तो virtual gateway redundancy के लिए बात करते हैं तो यहां पर यह क्या करता है hello messages बेजता है और इसका जो hello timer है वही तीन सेकंड और दस सेकंड है तीन सेकंड है तीन सेकंड है लो डेट टाइमर या फिर कहें hold टाइमर इस दा 10 सेकंड तेक है इस टाइमर को हम लोग एडिट भी कर सकते हैं broadcast IP address यह है ठीक है virtual forwarder redundancy तो यह कहा रहा है there can be maximum four routers in GLBP एक ग्रूप GLBP के अगर आपने एक group बनाया हम लोग कल क्या कर रहे थे group बना रहे थे तो मैंने group ID 1 दी है तो इसके अंधर इस group ID में मैं मैक्सिमम और मैक्सिमम यानि कि यहां पर यह यहां पर मैं एक राउटर और लगा सकता हूँ मैक्सिमम चार राउटर जिसमें एक AVG बनेगा और वादवागी सभी AVF बनेंगे ठीक है भई यह चीज आई अब आती है लोड बैलेंसिंग की बात लोड बैलेंसिंग वही किस किस बेस्तर होती है यहां पर यह बात करते है हम लुग हलो ठीक है तो हम लोग बात करते हैं GLBP लोड बैलेंसिंग करता हैlled वो किस चीज पर है या फिर अगर हम बात करें GLBP use three algorithm for load balancing यह तीन तरीके या तीन algorithm यूज करता है काई के लिए हमारे GLBP load balancing करने के लिए एक packet इधर से जाए एक packet इधर से जाए यह जो load balancing हो रही है इसके लिए बात कर रहा है काई के इसके लिए बात कर रहा है का load balancing यह कितने तरीके से कर सकता है तो it's providing us, ठीक है, load balancing three types, पहला है round row in, कैसी, round row in, ठीक है, और by default round row in नहीं होती है, हमारे GLBP के अंदर जो load balancing होती है, अब यह round row in का मतलब क्या है, round row in का मतलब यह है, जैसे for example, तीन बंदों ने अगर कोई packet वेजे, ठीक है, तीन बंदों ने कोई packet वेजा, तो पहला packet इदर से दूसरा इधर से, तीसरा इधर से, यानि कि तीनों router से एक एक packet वेजेंगे, this is the round row in process, क्या है यह, यह, यह round row in process, क्यलियर भई, सुमित, यह round row in process, तो round row in process में सारी जो request है, वो बरावर बरावर जाएगी, जैसे आलो, यहां 30 router है, ठीक है, तो पहला, इससे गया, दूसरा इससे गया, तीसरा इससे गया, फिर मालो अगला फिर भेजता है यह जैसे मालो फिर से कोई request भेजता है, तो फिर इससे जाएगा, फिर यह भेजता है, तो फिर इसका इससे जाएगा, फिर यह भेजता है, फिर इससे जाएगा, ऐसे करके जाएगा, मतलब बराबर ब एक पाचेट वेजेंगे सभी, अगला आता है host independent, being anользist mean अब होश्ट इंडीपेंडेंट आंड में क्या मतलब है, host independent में सम जाता हूं, if particular host send specific virtual MAC address, ठीक है avf assigned to the host ठीक है host independent में क्या होगा मैं बताता हूं, host independent में यह होगा जिसका IP address सबसे higher है, अगर मैंने लोड बैलेंसिक होस्ट इंडिबेंडेंट कर दी तो जिसका आईपी अडरस सबसे हाई यह रहा है सारे के सारे सारे के सारे रिक्वेस्ट उसी से होके जाएंगे पहला आईपी अडरस और दूसरा कहने का मतलब यह है इस पर ठीक है यह कह रहा एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक बर्चुल मस्थीन एडरस एबरी एबरी टाइम देंडा स्पेसिफिक एवेस्ट इस असाइंड टू होस्ट ठीक है तो इसमें अगला है वेटेड बेटेड में क्या है का फॉर एक जामपल अब बेटेड की बात करते है पिक्चर में ज्यादा इधर दर हो गय करके एक नई हम जी अलबी पी ओपन वेड एंट है अब हम लोग बात करते हैं वेटेड की का बेटेड में क्या होगा अब बेटेड में मैं क्या कर सकता हूं जैसे फॉर एक जामपल कि यह राउटर कुछ ऐसे कनेक्ट होते ही है इससे यह सीरियल के थुरू करेक्ट होता और यह मालो यह वाली लिंक मेरी गीगाविट लिंक होती ठीक है यह वन गीग की लिंक है और यह मालो दिस इस माई 10 गीग लिंक या फिर मैं इसको माल लेता हूं 40 18 का link है 40 GB वाला link आई फीक है ये सीरियल वाला मेरा link है ये सीरियल है सीरियल फीक है भई अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर काहिकी बात कर रहे थे वेटड की तो वेटड में मैं यहाँ पर ये भी कर सकता हूं जैसे मालो फॉर एक्जामपल मैं चाहता हूँ त्रीक है अब यहां से मालो फॉर एक्जामपल नेटवर्क के पीछे से मालो 100 क्वेरी आ रही है। प्रिक्वेस्ट आती है तो बेटेड में मैं इसको बता दूगा यह मालो यह मेरा AVF है मतलब AVG स्वरी AVG है और यह मेरा AVF है वर्चुल फॉरवर्डर एक यह फॉरवर्डर है मैं यहाँ पर यह बेटेड में यह कर सकता हूं मैं यह में बेटेड में यह पर यहाँ बेटेड में चाहता हूं तो मैसे तो इधर से जाएं, इंटरनेट के पास, ठीक है, तीस रिक्वेस्ट इधर से जाएं, बन गीग वाले लिंक से, और ये दस रिक्वेस्ट मेरी इस वाले लिंक से जाएं, इट इस दा बेटेड टाइप आफ, ठीक है, बेटेड पर आप क्या कर सकते हैं, लोड को वेट करके उसके हिसाब से डिफाइन कर सकते हो, कितनी आर प्रिक्वेस्ट, कौन सा फ्रवर्डर या एवीजी रिजॉलू करें, के लिए रहे हैं, बेटेड, देखो, दा लोड बिल डिस्ट्रिब्यूटिंग अकॉर्डिंग दा रिक्वाइर्मेंट, याने के जरूरत के हिसाब से, तो मैंने यहां क्या कि 48 GB है या बहुत फास्ट है, तो इसको इतना दे दो, यह बन गीग है, इसको इतना दे दो, सीरियल का लिंक बहुत स्लो होता है, मैंने कि भईया, देखते हैं, कौनफीग्रेशन में अभी हम लोग करेंगे, ठीक है, और दोको बाइडिफॉल्ट इसको यह वाला कमांड चलाने का जरूरत तो बैसे है नहीं, एक्शुली मैं आपको बताऊ, क्योंकि दोको बाइडिफॉल्ट मैंने आपको बताया, डिफॉल्ट जो लोड बैलेंसिंग, इसमें GLBP होती है, अपने आप, आपको करने का जरूरत नहीं, वो यह होता है, राउंड रोबिन, यहाने कि बराबर बराबर रिक्वेस्ट यह भेजेंगे, तो चलो देखते हैं जरा, एडवांटेज, इसका एडवांटेज देख लेते हैं, GLBP, सपोर्ट के लिए टेक्स्ट, यहाने कि यह अथंटी के सर भी सपोर्ट करता है, GLBP हमारा, इट सपोर्ट, एक हजार चौवीश, वर्चुल राउटर, ठीक है, इट एलाओ, लोड सेरिंग, लोड सेरिंग तो करता ही है वाई, और क्या हुआ हुज़ता है, चलो देखते हैं, और कु की तरफ, काई की तरफ, लेव की तरफ चलते हैं, तो स्टार्ट करते हैं, अपना GNS, अधियार, ठीक है, प्रॉपर चालू है, तो मैंने क्या किया है, मैं आपको बता देता हूं, पहले ही, मैंने कल लिए फिगर बना के, जो मैं अधि आपको दिखा रहा था, फाइल, ओपन प्रोजेक्ट, डेक्स्टॉप, जील बीपी, और, जैसे हम लोग क्या करते थे, पैकेट ट्रेसर में सेव कर लेते थे, तो मैंने टाइम को बचाने के लिए, फिर मैं क्या करता, किलास में अभी बैठता, अवे सारे इनको आईपी अडरस देता, राउटिंग करता सभी राउटर्स के उपर, ठीक है, तो मैंने ये सारी चीज़ पहले ही की हुई है, डाइरेक्ट, और आईपी बगारा सारी चीज़ें दे रखी हैं, चलो देखते हैं अभी, बस लोड हो जाएए, ठीक है, लोड हो चुकी है, अब हम लोग कंसोल ले लेते हैं इनके, यान की पुट्टी, अब है, अब है, तीनों राउटर सागे मेरे पास, और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, तो आपको यह देखके ही पता चला होगा, मैंने क्या किया हुआ, इसके उपर मैंने EIGRP Configure कली कर दिया था, ताके हम लोग ज़्यादा बिना टाइम विगाडे अपना काम स् आईपी रूट, सो आईपी रूट में देखो मैंने EIGRP Configure किया हुआ है इदर, तो कोई दिक्कत नहीं है, तो यह हो गया अपना reachability के लिए हम लोगोंने की आरे, और एक computer भी ले लेता हूँ में इदर, वैसे मुझे एक से ज्यादा लेने चाहिए, अभी फिलाल एक लेता ह पीसी आगया, सो आईपी, ओ ओ, सो आईपी, सो आईपी चलता हूँ तो इधर आईपी एडरस नहीं है बाई, computers के ऊपर, मैं भी I forgot, मैं साथ भूल गया हूँगा, computers पे IP address डालना बट इधर हम लोग चलते हैं जरा, protocol configured है, कोई दिक्कत नहीं, PC पे चलता हूँ, IP address देता हू ठीक है, 20 दे देता हूँ इसको, space, 8 और जो गेटवे में रखने वाला हूँ, that is, और इसका Mac address अभी है, यह यूज करेगा, यह वाला computer, तो सो आईपी करके चेक कर लेता हूँ, IP आ गया, ओ-ओ, अभी भी नहीं लिया, इनने, using Mac address, यह क्या दिक्कत है, यह क्या रहा, address not changed, यानि address not changed का मतलब तो यह हो गया, कि पहले से ही पढ़ा हुआ है, इसके उपर, address not changed, अच्छा, अच्छा, using duplicate address, अच्छा, दिक्कत क्या है भाई, okay, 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 21, देखता हूँ, यह रहा, it's set, इस computer पर हो गया, set, so IP करके देखते हैं, यह IP address definitely मैंने या तो किसी को दिया होगा, इसलिए 20 वाला इसने नहीं लिया, ठीक है, so IP करते हैं, देखो इस बार ले लिया, इसने, the IP address of 21 of this PC1, और अगले पर चलता हूँ, console and console, hold, ठीक है, टीनों कम्प्यूटर भी ले ले लेता हूँ, PC2, IP 10.0.0.22 8 10.0.0.100 IP address रखने वाला हूँ, it's set, and IP 10.0.0.0.23 slash 8 10.0.0.0.100 ये गेटवे रखने वाला हूँ में, ठीक है, IP address में set कर दिया, ठीक है, अब मुझे क्या करना है, GLVP कॉन्फिगर करना है, इन राउटर्स के उपर, तीनों के उपर, और हमेशा याद रखो, जो हम लोग GLVP, HSRP, BRRP, जो भी करते हैं, इस वाले इंटरफेस पर, इधर करते हैं, इधर, यानि कि लेन वाले इंटरफेस को, जो मुझे लेन से कनेक्ट करा रहा है, तो इधर मेरे पास, तीनों जग है, एफ है, 0x0 है, तीनों राउटर पर, तो अब चलते हैं, जब चलते हैं, जब चलते हैं, ठीक है, चलता हूँ, मैं सबसे पहले राउटर वन पर, और मैं राउटर वन को ही, यहाँ पर मैं चाहता हूँ, कि मेरा AVG वने, तो प्रायोर्टी हाई कर दूँगा पहले ही, तो configuration स्टार्ट करता हूँ, इंटरफेस, FA0, Y0, बिल्वीप वन प्रायर्टी, प्रायर्टी हम लोग कितनी रख सकते हैं, maximum रख सकते हैं, जो 0 से लेके, ठीक है, 250 तक रख सकते हैं, तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, प्रायर्टी इस 150, ठीक है, 150, और इसको नाम भी आप दे सकते हो, आप जो यह कर रहे हो ना, myglvp, तो इसको मैं नाम दे देता हूँ, name, ठीक है, इसको name दे देता हूँ, myglvp, one, one, enter, glvp, इधर हो गया, और इधर मैंने इसको प्रायर्टी दे दी, तो यह राउटर मेरा क्या बन गया, active, अब यही कमांड में, तीनों राउटर्स पर चलाता हूँ, ताके तीनों पर यह gateway सेट हो जाए मेरा, तो इस पर भी चलता हूँ, confity, interface, fa0y0, अच्छा, copy नहीं हुई कमांड, ठीक है, control-z, control-z, ठीक है, और राउटर 3 पर फिर से चलता हूँ, 3 से फिर से क्या, confity, interface, fa0y0, कमांड, control-z, और अब टेस्टिंग की कमांड चला लेते हैं, ज़रा, तो कमांड है, glbp, टेस्टिंग करता हूँ, ज़रा, so, glbp, मैंने कमांड चला, इधर देखो, ज़रा, ओके, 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 यह रहा मेरा कमांड, so, glbp, जैसे ही मैंने चलाया, यह कह रहा, यह router, फास्ट इथरनेट, जीरो जीरो, इस पर गुरूप नमबर वन है, ता स्टेट इज एक्टिव, और इस राउटर की जो स्टेट है, वो एक्टिव है, और यहां पर जो बदला हुए, यह दो बार हो गए, पिछले एक मिनिट से 30 सेकेंड के अंदर, बर्चुल आईपी एडर्स आपने यह सेट किया है, हैलो टाइमर यह है, ठीक है, होल्ड टाइमर यह रहता है, नेक्स्ट हैलो, कब भेज़ेगा यह, और यह देखो, प्रियम्शन, देखो, एक्टिव राउटर के उपर, प्रियम्शन इज आलवेज डिसेवल, ठीक, यह चीज, इसके बाद एक्टिव लोकल है, और यह प्रायर्टी 150 कॉन्फिगर की है, डिफॉल्ट वेट इसकी 100 होती है, ठीक है, और लोड बैलेंसिंग देखो भाई, इसके बाद अगली चीज आते है, मेरे पास फॉर्वर्डर, इसके बाद अगली चीज आते है, क्या है, अगला फॉर्वर्डर यह तो इधर कमांड चलने में हो सकता हूँ, मसला हुआ, चलो अभी चेक करेंगे हम लोग, टरबल स्रूटिंग भी हो जाएगी इसी वहाने, तो फॉर्वर्डर का देखते हैं जड़ा, यह फॉर्वर्डर है अपने पास दूसरा, मतलब फॉर्वर्डर वन, यह, फॉर्वर्डर टू, तो इस्टेट इजी एक्टिव है, वन इस्टेट चेंज यतनी देर में यह हुई है, मैक अड्रस उसका यह है, और उसकी ओनर आईडी यह है, और यह, ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं, इस पर भी चलते हैं, फिर से कमांड चलाते हैं, soglbp, इस पर भी चलाते हैं, तो इधर कुछ मसला हुगा, आई देको, soglbp चलाने पर, it's not a respond, इसने कोई भी respond नहीं किया मुझे, तो गड़वड है इधर है, आप तीसरे वाले पर चला लेता हूँ इधर, soglbp, इन दोनों ने मुझे कोई भी response नहीं दिया भाई, तो forwarder 1 यह अपने आपकोई so कर रहा है, यहाँ पर तीन forwarder होने चाहिए थे फिर, तो यह command, कमांड में गड़बड हुआ इधर देखो, दो हैस आ गए और कमांड मैंने यह चलाना था, तो मैं फिर से चलता हूँ, इंटरफेस फिर जीरो बाई जीरो और एग्जिट, इस बार कमांड मेरा सही चला है, I hope, इंटरफेस फिर जीरो बाई जीरो, कमांड सही चलना चाहिए, एग्जिट क्योंको उसमें हैज आ गया था दो बार, और अब हम लोग थुड़ा सा वेट करते हैं, इट्स में भी टेक, फारवर्डर वन, फारवर्डर टू, एंट फारवर्डर थ्री, देखो, सही कमांड चले, इसने तीनों को, क्योंको मैंने आपको इधर बताया था, कि मेरा एवी जी, एवी एफ भी बन सकता है, क्या है, एवी एफ भी बन सकता है, तो इधर भी एफ थ्री फारवर्डर एक तो यह खुदी है, दूसरा यह राउटर टू होगा, फारवर्डर टू में, ठीक है, और यह किसमें, लर्निंग स्टेट में है, और यह 600 सेकंड का मतलब क्या होता है, तीन मिनिट, नहीं, दस मिनिट का मतलब 600 सेकंड, टी टी एल यह और यह बेट वगेरा, यह सारी चीज़ें इधर दी हुई है, तो मुझे पता चल गया, इधर भी चला के देख लेता हूँ, इस बार देखो, और यहाँ पर यह वता रहा है का कौन एक्टिव है, तो सो, GLVP, और भी कमांड है, सो GLVP Brief, एक कमांडा सो GLVP Brief, यह देखने के लिए, का कौन एक्टिव है, कौन स्टेंड वाई है, कौन सा राउटर, एक्टिव है, कौन सा स्टेंड वाई है, और मुझे लगता, प्राइर्टि वाली भी साइध हमारी कमांड चली नहीं है, यह हम लोगों ने, GLVP प्राइर्टि डेड़ सो सेट करी थी ना, तो यहाँ पर यहाँ पर मुझे कुछ देखो, यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले, एक राउटर, जिसकी प्राइर्टि हंड्रेड है, वो मेरा स्टेंड वाई में है, जिसकी एड्रेस बता रहा है, यह है, तो यहाँ पर यह क्या क्या रहा, देखो, वन वन टू, यानि कि जिस राउटर की आईप अडर्स, 10.0.0.3 है, वो राउटर मेरा क्या है, एक्टिव, लोकल का मतलब यह है, कि लोकल का मतलब, अगर मैं यह कमांड चला रहा हूँ, यही सेम कमांड दूसरे राउटर पर चलाता हूँ, so glbp brief, so, do, so, glbp brief, तो इधर देखो जरा, यहाँ पर, ठीक है, अपने आप जो लोकल लिख रहा है, मतलब उसका आईप अडर्स क्या है, 10.0.0.0. सम्थिंग होगा, देखो यहाँ पर क्या दिखा रहा है, 3 और यह, और यहाँ पर अपने आपको क्या कह रहा है, एक्टिव, टीन और आउटर अपने आपको क्या कह रहा है होगे, एक्टिव, सो, जी एल, बी पी, ब्रीफ, और यहाँ पर यह, अपने आपको एक्टिव कह रहा है, यह देखो, ठीक है, मगर इधर, एवी जी जो है, एवी जी कौन है, यह, स्टेट इज अक्टिव, जब यह कमांड चलाओगे, तो इधर चलता हूँ, यह कमांड थी, सो जी अल, बी पी, डू, सो, जी अल, बी पी, देखो, अब इस राउटर को, जब मैंने यह कमांड यब इस पर चलाई, क्योंकि यह राउटर तो एक्टिव है, तो इसने अपने आपको एक्टिव बताया, बट यही सेम कमांड जब मैं दूसरे राउटर पर चलाया, तो यह मुझसे क्या कह रहा है, First Ethernet इस राउटर का 0x0 किस स्टेट में है, लिसन स्टेट में है, यानि कि जो राउटर लिसन स्टेट में होता है, that is the AVF, क्या होता है, AVF होता है वो, Active Virtual Forwarder, that is the forwarder, और यहां पर देको साफ साफ कह रहा है यह देको पड़ जरा कि अब फॉर्वर्ड थ्री इस एक्टिव फॉर्वर्ड थ्री जो है वो एक्टिव है जिसके पास प्राइर्टी वैलिव डेड़ फो है ठीक है भाई के लियर आई तनी तो यह अपना glbp अब जरा भो देखते हैं अपना पास मैं क्या करता हूं इधर से टेस्ट करता हूं पिंग 8.8.8.8 देखता हूं जरा रॉटर 3 यार रिप्लाई आ रहा है मेरे पास याने कि मेरे पास एक राउटर फोर है क्या है इस पिक्चर के अंदर मैंने राउटर फोर लगाया हुआ है तो यहां पर हम लोग ऐसा एजियूम कर रहे हैं एक सरैसे में अभी समझा दूँ ठीक है अब यहां पर मैंने क्या किया इसके पीछे एक राउटर के पीछे एक सर्वर लगाया हुआ है यहांने कि सर्वर का मतलब यहां सर्वर तो नहीं लगाया है यहां पर मैंने क्या करते हैं यह लूप बैक बना दिया है और उस लूप बैक को आईप एडरस दे दिया लूप बैक को अब मैं यह चाहता हूँ यह मालो फर एजामपल 8.8 यह माल लेता हम लोग fv.com है क्या है facebook.com है अब हम यह देखना चाहते हैं कि हमारी जो query load balancing से जाएगी तो पहले मैं इस router से क्या करूँगा इस router से इसको trace command करूँगा क्या करूँगा trace करूँगा तो हो सकता पहली reply मेरी इधर से जाए फिर मैं इस router से trace command चलाऊँगा तो वो इधर से होके जाएगी हो सकता तीसर router से trace command चलाऊँगा तो वो इधर से होके जाएगी 10 का 1,2 और 3 देखते हैं चलो एक-एक करके try करते हैं PC1 Command trace T-R-A-C-E इसमें GNS में इतनी चलती है बाद वागि अगर आप this command is run or real तो वहाँ तो फूरा trace art लिखना पड़ेगा देखो जरा this my reply कहां होके गया दीपक सुमित यह गया मेरा 10.0.0.2 से होके अगले से अगले इससे फिर में करता हूँ copy कर लेता हूँ इसको इस वारिया क्वेरी कहां होके गई 1 से होके तीसरे computer पर चलता हूँ ओ-ओ trace trace a.a.a.a.8 sorry गरत होगया इधर and this query 10.0.0.2 1 से यह 2 से यह ठीक है अब मैं फिर एक ही computer से कई AR query वेजगे देखता हूँ अब देखना जड़ा इसका proper output क्या आएगा तो एक command होते ARP-D इससे क्या होता clear ARP यहाँ पर GNS में command चलती है clear ARP यानि पिछली entry हटा दी अब दुबारा से चेक करता हूँ देखर reply किस कही 3 के थुरू गई फिर से मैं command चलाता हूँ clear ARP entry मिटा दी यह clear ARP command क्या करते है पिछली entry को हटा देती है दुबारा करता हूँ इस वार मेरी एक ही computer से में वार वार query वेज रहा हूँ देखो कभी तो वो 3 से वेज रहा है कभी बन से वेज रहा है अगली वार फिर वेजता हूँ इस वार देखते है किस से गई देखो अब देखते हैं जरा मैंने क्या बताया तो load balancing round robin में क्या होता है एक सेकंड जब मैंने पहली बार query की तो यह मुझे किस से है 3 से गोके लेगए दूसरी बार में बन से गोके लेगए तीसरी बार में मतलब एक अई कंप्ईूटर से में तीन बार गया मैंने तीन query वेजी तो कभी तो मुझे उपर वाले router 10.1 से लेके जा रहा है कभी two से लेके जा रहा है कभी three से लेके जा रहा है कुछ इस तरह से यानि कि load balancing यहाँ पर क्या हो रही है proper load balancing हो रही है यहाँ पर क्या हो रही है proper load balancing हो रही है वही है तो जब मैं कभी मतलब कभी मेरा request होता है यह चला जाता है कभी इधर से चला जाता है, कभी इधर से चला जाता है, तो ये सब चला है, तो gateway का काम तो perfect, load balancing भी done, यानि के load balancing कौनसी, हमारी load balancing अभी चल लगी है, round row in, कौनसी, round row in चल लगी है, अब हम लोग क्या करते हैं कि router 1 is my active router और मैं इस router को क्या करता हूँ, set down कर देता हूँ, मैं लोग इसी भी case में क्या हुआ, कि for example मेरा जो AVG था, कुछ भी जी पर कुछ ऐसा हुआ कि यह router मेरा ठंडा पड़ गया, कहने का मतलब किसी भी तरह से down हो गया, कुछ भी हुआ इसके साथ, और its router hedged in down, तो देखते हैं क्या होगा, तुरंत ही यह roll क्या करेगा, पहले मेरे पास, एक second भाई, इधर हम लोग बात करते हैं, पहले मेरा यह वाला router था AVG, और यह था AVF, एफ लिख देता हूँ, ठीक है, एफ, AVF थे यह, अब हुआ क्या, AVG किसी भी case में down हुआ, तुरंत यहां पर दूसरा router क्या करेगा, यह roll shift होके, इन दोनों में से किसी router के उपर आएगा, तुरंत इन में से जो AVF था, वो अपने आपको क्या कहेगा, मैं AVG हूँ अब, जिसकी या तो priority high हो, या फिर जिसके तो यहां पर हो सकता है कि एक router और होता, फर example हम ले लेते हैं, एक router और था यहां, चार थे, ठीक है, तो एक router गया, तो मेरा एक AVG बन गया, और दो मेरे forwarder बन जाएंगे फिर, या बन जाएंगे, दो forwarder बन जाएंगे, चलो देखते हैं जरा क्या ऐसा होता भी है, या फिर तो मैं गया router 1 पर है, ठीक है, but it's taking the, मतलब अगर मैं बात करता हूं, कि मेरा यह जो router होता है, ठीक है, डाउन जाने के बाद लगबग 30 seconds, देखो, यहां पर साफ लिका है, देखो, minimum delay 30 seconds, यह कम से कम 30 seconds का delay लेता है, चारो, देखते हैं, और यह timer free चलना शुरू कर देंगे, तो देखते हैं, konfety, interface, shutdown, जैसे मैं shutdown करता है, init में गया, ठीक है, और state down हो रही है, अब इन routers पर देखते हैं, अभी देखो, काम चालू, यहां पर यह बताने भी लेग गया भाई, इधर भी चलते हैं, इधर भी आना शुरू हो गया होगा, और जिस router की IP address higher थी, may be, that is, चलो अब चेक करते हैं, 100 GLBP, 30 seconds रेट करना पड़ेगा, साइद, 100 GLBP, अब यह क्या कह रहा है, अब यह कह रहा है, भाई, I am active, और अब इधर देखते हैं, जरा, forwarder किते रह गई, forwarder तो अग़ी तीन होई है, और इधर हम लोग, timer, timer, timer देखो, चलना चालू हो गया, देखो, 27 seconds, और यह timer, इधर कहां देखे, मुझे, state, so GLBP, state 1, ठीक है, देखते हैं, अभी यह timer कितना हुआ था, state में गया में, timer मेरा चल गया था, 27 seconds, फिर दुबारा सी यह command चलाता हूँ, 30 seconds तक देखते हैं, अभी, state changes, हुआ है, हुआ हुआ हैं, हुआ हoku हुआ हैं, hut प्रत हुआ हैं, हुआ हैं, कर देखने हैं, अब जड़ा देख लेते हैं टेस्ट करके के कोईरी अब बन से होके जाएगी के नहीं जाएगी किस से होके जा रही है तो फिर से मैं ट्रेस करता हूं किस से लेके जा रहे हैं गो कि थरी किलियर आर्प कि देखते हैं डाउन होने के बाद क्या बन से भी जाएगी कि देखो थरी से ही जा रही है किलियर आर्प कि थरी किलियर आर्प टू से चली गई देखो किलियर आर्प थरी से गई देखो थरी ओर टू से ही सारी क्यारी जाएगी क्योंकर बन मेरा जो एक्टिव था जो मेरा एक्टिव था वो गया वो गया तो जी अल बीपि जी अल बीपी जी अल बीपी ओहो का आए पर आएअ परuciones एप एप सो घ्ल भी पी और अब ये बता रहा है कि है यह वाला राउटर का इम हैए इनिट इस्टेट में चला गया है इटी थीक है आहिए इनित उस्टेट में चला गया है यह इनेट में है सो जी अलबीपी करा यह लेसिन में है और यह वाला राउटर मेरा एक्टिव है कौन सा एक्टिव चलो एक कमांड करके देख लेते कमांड थी सो जी अलबीपी व्रीफ अभी पता चल जाएगा मुझे यह राउटर मैंने डाउन कर दिया है क्या कर दिया है डाउन कर दिया है यानि कि इसका इंटरफेस तो अभी यह पता यह नहीं कर पा रहा भाई पता केवल हम उनसे कर सकते इससे कंट्रोल जड और देखो यह क्या है होल्ड लिसन में है सो GLBP brief एंटर करते हैं अब बताएगा यह मुझे देखो जड़ा एक्टिव कौन है एक्टिव कहा रहा है वहिया अभी इसके पास दोई राउटर दिखा रहा है क्या कहा रहा है दोई राउटर दिखा रहा है एक राउटर लिसन में है जिसका IP address 10.0.0.3 है और एक यह खुद है क्या है एक यह खुद है याने कि लोकल राउटर अपने आपको बता रहा है कह रहा है मैं अक्टिव हूँ ठीक अब यहां पर चलते हैं तो फिलाल जो कंडिशन चल लाई है फिलाल कंडिशन क्या है फिर दुबारा से मैं इस राउटर पर चलता हूँ और 69 कमांड चला देता हूँ इसकी प्राइवर्टी हाई है अभी देखते हैं जड़ा इंटरफेस 69 जैसे मैं 69 करता हूँ अभी देखो नेवर सिफ जूड़ी और यहाँ पर यवी थोड़ी देर में हम लोग देखेंगे कर रोल भी सिफ्ट हो जाएगा क्या होगा रोल भी सिफ्ट हो जाएगा बट दिस रोल सिफ्टेड इन 30 सेकंड यानि कि यह टाइम जो लेगा वो 30 सेकंड लेगा भई 30 seconds से पहले यह अब नहीं आएगा देखो 3 और 2 से ही जा रहा है देखो अब बन से जाने लगा यानि कि roll shift हो गया देखो क्या है roll shift हो गया यह कहा रहा है GLBP forwarding change forwarding इसने change कर दी है इस interface के उपर और यह active तो चलो देखने जड़ा कि active हुआ के नहीं so GLBP ठेक है अभी भी यह stand by में है बट इस टेकिंग टाइम टाइमर चल गया है ठेक है अभी टाइमर जैसे ही हो जाएगा फिर देखते है ठेक है यह चीज हो गई मगर यह 30 seconds जो है यह बहुत ज्यादा टाइम है कितना 30 seconds बहुत ज्यादा टाइम है मैं नहीं चाहता कि इतना टाइम लगे तो आई वांट टाइमर डिफॉल्ट टाइमर वह थी सेकेंड और वह मैं टाइमर भी चेंज कर सकता हूं आपको होगे सर्फ 30 से भी कम हो सकते हैं जी बिल्कुल कम हो सकते हैं चलो दिखाता हूं मैं तुम्हें हाव तुचेंज दा टाइमर तो कॉनफटी टाइमर कैसे चेंज करते हैं इंटरफेस एफ ए जीरो आई जीरो कमांड है जी अलबी पी और गुरूप नंबर वन टाइमर टाइमर में मैं गया इधर कुस्चन मार्क से हेल्प लेता हूं अगर मैं एक से साथ तक लेता हूं इस टाइम बिल्वी इंदा सेकिंड ये टाइम मेरा काई में होगा हेलो इंटरफल पहला टाइमर मेरा हेलो होता है उसके बाद दूसरा वाला आएगा तो हेलो इं इंटर्वल इन मिली सेकंड तो मैं एम सेक लेता हूं एम सेक में भी कितने से ही पचास मिली सेकंड से लेके लगवग साथ जार मिली सेकंड तक तो मैं इधर ले लेता हूं 100 100 मिली सेकंड पुश्चन मारक अगला लेता हूं होल्ड डाउं टाइमर या डेड टाइमर ठीक है तो यह सेकंड और मिली सेकंड तो फिर से मैं ने एम सेक यूज गिया एम सेक फिर पर वही कितना 120 से लेके कितना 120 मिली सेकंड से लेके आप लगभग यह क्या है एक लाख अशी हजार की सम्थिंग है ठीक है और मैं यहां ले लेता हूं 500 मिली सेकंड हिट एंटर और यह आपका टाइमर चेंज हो गया वाई यह अपना टाइमर चेंज हो गया ठीक है कंट्रोल जेड आप यही सेम कमांड में क्या करता हूं देखो दूसरे राउटर स्पर भी चलता हूं इंटरफेस एफ है जीरो वाई जीरो कंट्रोल जेड इस पर चलाया क्योंको टाइमर सेम नहीं होगा तो पता क्या होगा एक तो जल्दी वेज रहा है एक लेट वेज रहा है तो टाइमर सेम होना मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा जरूरी है अब बहुत जल्दी जल्दी एक्टिव लिसेन एक्टिव लिसेन ओने लगा भाई इधर फिर गड़ वड़ हो गया क्या कुछ चालो जड़ा कि ताइमर मेंने चेंज किया है फिर से चलता हूँ कॉन फूटी इंटर्फेस सट डाऊन डेखते जल्दी देगो इतकी जल्दी अप प्रोसस हो रहा सारा काम देगो that time is the hundred millisecond millisecond is just nothing ठीक है वो इतनी जल्दी-जल्दी मुझे reply देने लगा ठीक है भाई so GLBP अ देखो यह आउटर देखो within millisecond is active यह भी आप कर सकते हो ठीक है चीज़ें तो बहुत सारी है यार मगर अब इतना ही काफी है धीपक ठीक है चलिए शुरू करते इस तो आउटर को फिर दुवारा समय मैं AVG प्रमोट करना चाहता हूँ तो I put it the command no set और देखिए क्योंकि यहाँ पर मैंने जो टाइमर था वो millisecond में set किया हुआ है ते चाहँ चलो ctrl z so glbp so glbp ठीक है चलो अब हम लोग क्या करते हैं अब हम लोग लगाएंगे track इसके उपर track लगाएंगे देखते हैं कि track में क्या होगा जैसे for example ठीक है कि यह वाली जो internet link है अगर जैसे ही इस पर कोई दिक्कत आए यह वाली जो link है इस पर कोई भी दिक्कत आए तुरन्त ओटोमेटिक म to another router क्योंकि इससे क्या होगा जैसे for example कि वैसे तो यह load balancing करता ही है वैसे यहाँ कोई track की जरूवत है yes है बिलकुल है क्योंकि माल दीजे abg नहीं होगा तो abg ही इन सभी routers को यह बताता है कि how to forward या फिर इन सभी computer को जो data forward होता है based on abg होता है अब abg काम नहीं करेगा router डाउ हो गया क्या होगा router डाउन हो गया अब मैं यह बात कर रहा हूं कि this router has been down अब यह router मेरा डाउन हो गया तो क्या होगा कि अब यह बता ही नहीं पाएगा forwarding कौन करना है कैसे करना है तो मैं चाहता हूं को automatic यह roll shift हो जाए तो इसके लिए मैं क्या करता हूं ट्रैक लगाता हूं ट्रैक लगाता हूं अपने router बनके ऊपर और फिर देखते हैं जरा कि अभी यह roll shift नहीं हुआ है अभी यह अभी अपने आप कोई यह घुशित कर रहा है एवी जी जी एल बीपी ब्रीफ एक कमाड़ा चलाते हैं सो आई पी आर्प सो आई पी आर्प में मुझे यह बता रहा है यहां देखते हैं जरा कि जो मैंने आई पी अड्रेस यूज किये हैं किसका मैक अड्रेस क्या है आई आर्प कमाड़ हमें यह बताती है तो किस आई पी अड्रेस के लिए कौन सा मैक अड्रेस यूज हो रहा देखो मेरे एक computer जिसको मैं IP address दिया था 10.0.0.23 उसका MAC address ये है 20 का ये है 21 का ये है फिर मैंने router में 30 वाला ये 34 वाला दिया उस वाले interface का MAC address ये है अगले की MAC address ये है इस वाले का याने की this is the gateway IP address 10.0.0.100 and this is the virtual MAC address क्या है ये virtual MAC address है ये ठीक है भई दिस दा virtual MAC address 10.2 वाले router की ये है 3 वाले की ये Mac है 1 वाले की ये Mac है तो this command is used to ठीक है so the MAC address और किस interface की वो MAC है वो किस interface की IP address है everything you have to see here with the help of this command so IPR ठीक है और देखो कितना इधर एक और चीए आर्प रिप्लाई इस router के पास कितना मतला forward 3 के पास कितनी रिप्लाई आ चुकी साथ router 2 से हम लोगों ने जो की थी वो कितनी आर्ट और जो router 1 से जो solve हुई है आर्प रिप्लाई वो कितनी है 14 यानि के हम लोगों ने इधर से जो trace किया था ना ये trace कि एक वार फिर से देखते हैं जरा कि लियर आर्प फिर से करता हूं तीन से गई क्यारी पहले दो से गई थी लियर करतांग और इस वार इस टाइम नाव आई चेक बन से गई यानि कि बन मेरा एक्टिम में आ चुका है मतलब forwarder में आ चुका है फिर से करता हूं ठीक है बाई तो क्वेरी जा रहा है तो अब हम लोग फिर से चेक करते हैं यह command चला के आर्प वाला देखो कितना है 14,8 और 7 इस बार करता हूं देखो क्वेरी कितनी बड़ी या नहीं बड़ी देखते हैं जरा 14,8,7 ही है और इधर चलता है जरा 100,GLBP 14 और देखो इधर कितना forwarder 2 ने 19 और अठार है ठीक है जाने कि जितने एक क्वेरी है मतला आर्प रिक्वेस्ट या ट्रेस उसको कोई करेगा तो उतने ही आर्प रिप्लाई उससे होके जाएंगी गेटवे से और यह उनको ट्रेक करता है यह देखो ठीक है वाई तो चलते हैं जरा अब मुझे ट्रेक लगाना इसके उपर तो ट्रेक की कंडिसन अब लोग समझी गए थे सो जी अलबी पी कुश्चन मार्क इंटरफेस एफ रहे जीरो आई जीरो अहाँ तो ड़ा से इंटरफेस नहीं लगया गा इधर ठीक है तो एफ है जीरो बाई जीरो का ही बतारा इस्टेट एक्टिव है ठीक है और यह चीजे इसके बाद लिसन इनेट डिसेवल के पैविलिटी ब्रीफ एक्टिव और यह सारी का वांड आएं ठीक है मैक्सिमम रिप्लाई सबका एक जैसाई आ रहा है कोई दिक्कत नहीं है झाल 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 झाल